नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरी में बात करने जा रहे हैं एक गंभीर और लाइलाज बीमारी पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि कोविड बीमारी के दौरान मरीज का लंग इन्फेक्ट हो जाता है, जिस वजह से उसे सांस लेने में परेशानी होती है और काफ़ी खांसी भी होती है। वहीं ऐसे कई केसेस देखे गए थे कि मरीज को कोविड हो चुका था और उन्हें पता भी नहीं लगा। फिर जब उन्हें खांसी की समस्या हुई तब जाकर डिटेक्ट हुआ कि उनका लंग इन्फेक्टेड है, जिसके लिए मॉडर्न मेडिकल साइंस में मेडिकेशंस दी जाती है, लेकिन उससे ये श्योरिटी नहीं रहती कि आपका लंग इन्फेक्शन पूर्ण रूप से जड़ से खत्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, Dr. Arpit Chopra Jain की modern homeopathy दवाइयों की मदद से पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म किया जा सकता है, वो भी बिना किसी परहेज या साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही पेशेंट संगीता बत्रा जी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिन्हें करीबन सितंबर 2021 में काफी ज्यादा खांसी की परेशानी होने लगी थी। फिर जब उन्होंने काफी टेस्ट करवाए तब उन्हें पता लगा कि उन्हें कोविड हो चुका था, साथ ही टीबी की भी समस्या हो गई थी, वहीं एक ट्यूमर भी जनरेट होने लगा था, जिसके लिए उन्होंने कई डॉक्टरों से कंसल्ट किया, लेकिन सभी डॉक्टरों के द्वारा सर्जरी की सलाह दी गई। फिर इसी दौरान उनके परिचित ने Dr. Arpit Chopra Jain की modern homeopathy चिकित्सा पद्धति से अवगत करवाया। फिर उन्होंने तुरंत modern homeopathy दवाइयों को अपनाना शुरू किया और जब ट्रीटमेंट के बाद उन्होंने टेस्ट करवाए तो उनका ट्यूमर पूर्ण रूप से खत्म हो चुका था, साथ ही लंग इन्फेक्शन भी पूर्ण रूप से खत्म हो चुका था। वहीं आज वे खुशहाल और एक स्वस्थ जीवन बिता रही हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं संगीता बत्रा जी से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयां पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म करने में कारगर साबित होती है।
नमस्कार, मेरा नाम संगीता बत्रा है और मैं भोपाल से हूँ। लास्ट ईयर 2021 सितंबर में मुझे जब बहुत ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम हो गई, छः महीने साल भर से चलती रही। हमने काफ़ी सारे डॉक्टर्स को दिखाया, जितने टाइम तक मेडिसिन चलती थी एलोपैथी की, मेरी तबीयत ठीक होती थी और जैसे ही डोज कंप्लीट होता फिर से मेरा प्रॉब्लम आ जाती। जब वहाँ हमने पूरा सीटी स्कैन वगैरह करवाया तो वहाँ के डॉक्टर्स ने बताया कि आपको कोविड हुआ था। मैंने कहा नहीं, मुझे कभी नहीं हुआ। तब डॉक्टर्स ने बोला शायद आपको कोविड होके चला गया है, जिसकी वजह से आपके लंग्स में 20% इन्फेक्शन है, आपको टीबी भी हो गया था और आपको ट्यूमर भी है, फाइब्रोसिस का भी प्रॉब्लम है। तो मैंने कहा आप मुझे ये सारे प्रॉब्लम्स बताइए, क्योरेबल है या नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, आपको बहुत सेफली रहना पड़ेगा, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस फॉलो करने पड़ेंगे, मेडिसिन्स लेनी पड़ेगी। फिर मुझे इंदौर में अपने किसी रिलेटिव से Dr. Arpit Chopra के बारे में पता लगा। <clears throat> उनकी बेटी को भी ब्रेन ट्यूमर हुआ था, जो चोपड़ा, डॉक्टर चोपड़ा सर के ट्रीटमेंट से पूरा डिसॉल्व हो गया। इसी विश्वास पे मैं भी इंदौर में आई 15 नवंबर 2021 और आज अप्रैल सेकेंड 22 तक मैंने उनके मेडिसिन कंटिन्यू करी है। और फिर से जब हमने सीटी स्कैन वगैरह करवाया और सारे टेस्ट करवाए तो मेरा ट्यूमर भी डिज़ोल्व है, फाइब्रोसिस भी ठीक है और टीबी भी। जब मुझे सब डॉक्टर्स ने गिव अप कर दिया तो डॉक्टर चोपड़ा मेरे लिए एज ए गॉड बन के आए। I am very thankful to doctor Chopra, keep it sir. अब मुझे जो भी कोई मिलता है जिसके लिए बोलते हैं कि नहीं ये बीमारी का इलाज नहीं होता, तो मैं सबसे पहले बोलती हूँ आप ब्लाइंड फेथ कह करके मेरे कहने पे एक बार Dr. Arpit Chopra के पास जाइए, वो आपको ज़रूर ठीक करेंगे। सर मैंने भोपाल के बेस्ट डॉक्टर से अपना कार्डियक और जो मेरे फिजिशियन थे लास्ट 15-20 ईयर्स से, उनसे ही ट्रीटमेंट लिया। पर इतना एलोपैथी खाने से मेरे को क्या होता था कि मैं पूरा फुल टाइम सोती रहती थी और जब मेडिसिन का डोज कंप्लीट होता तो फिर से मेरी वो पुरानी हालत। तो मैं फेडअप हो चुकी थी वो इतनी एलोपैथिक दवाइयाँ खा खा के। तो मैंने कहा चलिए एक बार और सही, होम्योपैथिक दवाई फिर भी हम लोग ऐसा रहता है मेंटली कि एलोपैथिक कड़वा है, चलो ये मीठी गोली है तो खानी है, ये भी करके देख लेते हैं। पर एक महीने में मुझे डिफरेंस समझ में आने लग गया था, मेरी वर्किंग कैपेसिटी भी इम्प्रूव हो गई थी और मैं टीचिंग प्रोफेशन में हूँ। तो मैंने सर से पूछ, पूछा था कि सर क्या मैं अपना प्रोफेशन कंटिन्यू कर सकती हूँ, तो उन्होंने कहा हाँ आप पढ़ाइए। तो इसका मेडिसिन का ऐसा नहीं था कि मैं दिन भर सो रही हूँ या मेरी वर्किंग कैपेसिटी कम हो रही है, डीडीनेस लग रही है, ऐसा कुछ नहीं था। सर तो कहते थे आप सब खाइए। मुझे बोला गया था आपकी डिजीज़ नॉन क्यूरेबल है, पर डॉक्टर चोपड़ा ने डे वन बोल दिया था कि हम आपकी प्रॉब्लम को बिना सर्जरी ठीक करेंगे। और जब मैंने अभी यहाँ आने से पहले अपने सारे टेस्ट करवाए भोपाल के ही हॉस्पिटल में, तो मेरे सारे रिपोर्ट्स एब्सोल्युटली नॉर्मल आए विद इन फाइव मंथ्स। एक साल से मैं खांसी की तकलीफ से बहुत ज़्यादा परेशान, और ये खांसी का ये था कि अब कोविड वन या कोविड टू के टाइम पे मुझे कब आ, ये प्रॉब्लम हुई कोविड की पता नहीं चला, पर उसकी वजह से मेरे लंग्स में इन्फेक्शन आ चुका था। तो ये खांसी की वजह से पता लगा कि कोविड इन्फेक्टेड हुई थी मैं। He is a wonderful person. जब वो ये बोलते ना कि आपकी बीमारी को मैं बिना ऑपरेशन के ठीक करूंगा, और जिन्होंने मुझे यहाँ जिस भरोसे से बुलाया था, मेरी अपनी ही फैमिली की बच्ची का जब ब्रेन ट्यूमर मैंने देखा डिजॉल्व हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी वन ईयर्स की, तो फिर मुझे तो फेथ पहले ही हो गया था। इसके बाद ही मैंने कंटिन्यू में दवाइयाँ लेती गई कि मुझे भी ठीक होना है और हो गई। मैं डॉक्टर चोपड़ा से यही कहूँगी कि कीप it up sir, आप अपनी सेवाएं सोसाइटी को ऐसे ही देते रहिए। अगर आप सब जगह से गिव अप कर चुके हैं तो एक बार डॉक्टर चोपड़ा के पास प्लीज़ ज़रूर आए। Thank you.
तो दोस्तों ये थी संगीता बत्रा जी, जिन्होंने बताया कि किस तरह से पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन जैसी गंभीर बीमारी से परेशान होने के बाद जब उन्होंने modern homeopathy दवाइयों को अपनाया तो आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, जिसके लिए वे Dr. Arpit Chopra Jain का धन्यवाद व्यक्त करती हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयां पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म करने में कारगर साबित होती है।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पोस्ट कोविड लंग फाइब्रोसिस।
और साथ में पल्मोनरी नोड्यूल। पल्मोनरी नोड्यूल का मतलब होता है लंग्स में किसी भी कारण से अगर कोई गठान बन जाए तो उसे हम पल्मोनरी नोड्यूल की भाषा में समझ सकते हैं। कई बार ये गठानें छोटी होती है, तीन सेंटीमीटर के नीचे होती है और कई बार ये तीन सेंटीमीटर के ऊपर भी होने लग जाती है। अगर ये छोटी गठानें हैं तो मान के चलते हैं कि ये बेनाइन गठानें हो सकती है, पर कई बार ये जब गठानें तीन सेंटीमीटर से ऊपर हो तो ऐसा माना जा सकता है कि हो सकता है कि इसमें कैंसर की टेंडेंसी भी हो। तो निश्चित रूप से दोस्तों ऐसे ही एक पेशेंट के बारे में हम बात करेंगे, मिसेस संगीता बत्रा, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जिन्होंने पोस्ट कोविड इन्फेक्शन के कारण लंग फाइब्रोसिस डिटेक्ट हुआ और करीब दो सेंटीमीटर के आसपास की गठानें उन्हें पोस्ट कोविड इन्फेक्शन के कारण डिटेक्ट हुई, जिसे पल्मोनरी नोड्यूल के नाम से हम जानते हैं। तो निश्चित रूप से दोस्तों जब उन्होंने इसके बारे में इलाज का जब पता किया तो उन्होंने काफी सारे हॉस्पिटलों में जहां भी कॉन्टेक्ट किया सबने कहा कि ये लंग फाइब्रोसिस का कोई इलाज नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में जब उनके लिए सब जगह यह कह दिया गया था कि इसका कोई इलाज नहीं है, तो उनके किसी रिलेटिव ने, जो कि इंदौर मध्य प्रदेश में रहने वाले हैं, मिस श्रुति चावला, जो कि हमारी एक पेशेंट थी मेनिंजियोमा ब्रेन ट्यूमर की, जिसको मैंने modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से बिना सर्जरी उनके मेनिंजियोमा की करीब साढ़े तीन सेंटीमीटर की गठान को डिसॉल्व किया था। उसका ये जो रेफरेंस था जो उन्हें पता चला, जब उन्हें यह समझ में आया कि जब इतनी बड़ी गठान जो कि ब्रेन ट्यूमर के रूप में सर्जरी में जा रही थी और बिना किसी सर्जरी के modern homeopathy super special concept treatment के जो हमारा एग्रेसिव थेरेपी है उससे डिसॉल्व हो सकती है, तो फिर क्यों नहीं उनकी लंग की जो नोड्यूल्स हैं और साथ में लंग फाइब्रोसिस है वो modern homeopathy से सही हो सकती है। और दोस्तों उन्होंने हमारे यूट्यूब के चैनल पर जाकर अन्य काफी सारे पेशेंट्स के बारे में जाना जिन्होंने लंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए modern homeopathy super special concept treatment का फायदा लेकर निश्चित रूप से चाहे वो पोस्ट कोविड रिकवरी हो या आईएलडी के पेशेंट्स हो या हो सकता है कि प्लूरल इफ्यूजन या लंग सैचुरेशन जो कि करीब पैंतीस परसेंट तक जो नीचे आ चुका था, इस तरीके की ऐसी स्थिति में भी रिकवर करके modern homeopathy से दूसरा जीवन प्राप्त किया। तो दोस्तों इतने सारे पेशेंट्स के जो उन्होंने एग्जाम्पल सुने या समझे उसके आधार पर उन्होंने हमसे कॉन्टेक्ट किया। और दोस्तों ये चमत्कार था modern homeopathy super speciality concept treatment का कि केवल तीन से चार महीने का जो ट्रीटमेंट उन्होंने हमसे लिया उसके आधार पर जो अगली सिटी स्कैन उन्होंने कराई उसमें जो पल्मोनरी नोड्यूल जो पहले वाली सिटी स्कैन में था पूरी तरीके से डिसॉल्व हो गया और साथ में जो उनकी लंग फाइब्रोसिस की प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से रिजॉल्व होकर आज मिसेस संगीता बत्रा जी पूरी तरीके से मेंटली कॉन्फिडेंट होकर सोशली अपना काम कर पा रही हैं और चूंकि शिक्षक के रूप में उनकी जो खुद की जवाबदारी है वो अच्छे से निभा पा रही हैं। दोस्तों ये चमत्कार था modern homeopathy super speciality concept treatment का कि जिस बीमारी में दुनिया में लाइलाज बता दिया गया हो, इस तरीके की बीमारियों के लिए भी modern homeopathy कम से कम समय में एग्रेसिव थेरेपी देकर, जो कि हमारा होम्योपैथी का एक तरीके की रिसर्च है जिसमें हमने एक एडवांस लेवल पे ट्रीटमेंट प्लान किया है, जिसमें हम दुनिया की हर क्रिटिकल, सर्जिकल या लाइलाज बीमारियों के लिए एग्रेसिव थेरेपी देकर उस बीमारी पर अटैक करते हैं और आपकी ऑटो इम्यूनिटी पर अटैक करके आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाकर आपका नेचुरल रिस्पॉन्स आपको वापस देते हैं। इस बात की पुष्टि आपके रिपोर्ट्स में भी होती है और कहीं ना कहीं बॉडी रिस्पॉन्स में भी साबित होती है। तो दोस्तों जिस तरीके से मिसेस संगीता बत्रा जी ने पल्मोनरी नोड्यूल लंग फाइब्रोसिस के लिए modern homeopathy का चमत्कारिक ट्रीटमेंट लेकर अपनी रिकवरी की और लगभग असंभव को संभव करके आज अपने बारे में बताया, इसी तरीके की हम बात करेंगे लंग्स से रिलेटेड अन्य काफी सारे पेशेंट्स के बारे में जिन्होंने modern homeopathy के चमत्कार से अपनी लंग्स की रिकवरी की और आज भी वो दुनिया में किसी चमत्कार या प्रेरणा से कम साबित नहीं हो रहे हैं। तो दोस्तों हम बात करेंगे मिस्टर महेश पोरवाल जी, जो कि नीमच मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। अप्रैल 2021 के समय में पोस्ट कोविड इन्फेक्शन के कारण ढाई से तीन महीने उन्होंने हॉस्पिटल में जिस तरीके से वेंटिलेटर के स्टेज पे निकाला कि शुरू के आठ दिन में जो हमने ट्रीटमेंट दिया था उसका फायदा यह मिला कि उनका जो बॉडी रिस्पॉन्स अंदर से वापस मेंटेन होने लगा, इम्यूनिटी रिस्पॉन्स काफी तेजी से एक्टिवेट हुई और उनका जो लंग का सैचुरेशन है वो इंप्रूवमेंट में दिखने लगा। और दोस्तों एक महीने के अंदर पेशेंट का बॉडी रिस्पॉन्स इतना एक्टिव हुआ कि पेशेंट वेंटिलेटर और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर पूरी तरीके से घर पर जाकर उसने एक महीने का ट्रीटमेंट वापस लिया और दो महीने के पूरे ट्रीटमेंट से मिस्टर महेश पोरवाल जी आज पूरी तरीके से अपने आप को स्वस्थ पा रहे हैं, बिना किसी ऑक्सीजन के सपोर्ट के, बिना किसी बाईपेप के सपोर्ट के। तो ऐसे अन्य कई प्रकार के पेशेंट हैं जिनके बारे में हम कह सकते हैं जिन्होंने modern homeopathy super speciality concept से न केवल लंग इन्फेक्शन बल्कि आईएलडी, INTERSTITIAL LUNG DISEASE जैसी गंभीर फाइब्रोसिस बीमारी को भी, जो लाइलाज ऑटोइम्यून कैटेगरी की बीमारी मानी जाती है, उससे पूरी तरीके से अपने आप को ठीक किया। हम बात करेंगे डॉक्टर सतीश बिचौलिया साहब की, जिन्होंने आईएलडी के लिए modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर अपने आप को पूरी तरीके से ठीक किया। हम बात करेंगे मिस्टर तिवारी जी की, जिन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर आईएलडी की बीमारी पर रिस्पॉन्ड किया। हम बात करेंगे मिसेस सरोज शर्मा जी की, जिन्होंने आईएलडी के लिए modern homeopathy का ट्रीटमेंट लेकर अपनी लंग्स की बीमारी को पूरी तरीके से ठीक किया। हम बात कर सकते हैं मिसेस फेमिदा बेगम की, जिन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर बिल्कुल जो रिकरेंट प्लूरल इफ्यूजन की जो स्थिति थी, जिसके कारण उन्हें बार बार लंग इन्फेक्शन होता था और उन्हें हर बार हॉस्पिटलाइज होने की कंडीशन बनती थी, उन्हें ऑक्सीजन या वेंटिलेटर पे रहने के लिए मजबूर होना पड़ जाता था, ऐसी स्थिति में भी उन्होंने केवल modern homeopathy के पांच दिन से पंद्रह दिन का जो ट्रीटमेंट लिया, उसके बदौलत जो पिछले दस वर्षों की जो समस्या थी उनकी, वो पूरी तरीके से ठीक हुई और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। हम बात करेंगे ठीक इसी तरीके के एक और पेशेंट मिस्टर विजय अरोरा जी की, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं और बिल्कुल last stage of the lung infection के कारण बिल्कुल वेंटिलेटर के स्टेज पे थे, हॉस्पिटलाइज कैटेगरी में थी, उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी और वहां से उन्होंने super speciality modern homeopathy concept treatment का जो फायदा हॉस्पिटल में रहकर जो हमारी दवाइयों से जो लेना चालू किया, उसका फायदा यह मिला कि मिस्टर अरोरा आज वेंटिलेटर से बाहर होकर कुछ ही दिनों में स्वस्थ होकर अस्पताल से डिस्चार्ज होकर पूरा अच्छे से घर आकर आज उन्होंने अपनी एक डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से उन्होंने अपने आप को बताया कि किस तरीके से उन्होंने modern homeopathy से फायदा लिया और निश्चित रूप से दुनिया के लिए प्रेरणा के स्रोत में आज भी वो माने जा रहे हैं। लंग एडिनोकार्सिनोमा से ग्रसित मिस्टर विजय सक्सेरिया जी, जिनके लंग्स में करीब दो दो सेंटीमीटर की काफी सारी मेटास्टेटिक गठानें थी और जिन्होंने केवल modern homeopathy super speciality concept treatment के माध्यम से इन सभी गठानों को डिसॉल्व किया और बिना किसी कीमोथेरेपी के अपनी अच्छी खासी रिकवरी प्राप्त की। तो दोस्तों ये हमने बात की काफी सारे ऐसे पेशेंट जिन्होंने लंग इन्फेक्शन के लिए जो सीवियर क्रिटिकल स्टेज में पहुंच चुके हैं, जो कि इवन हॉस्पिटलाइज कैटेगरी में है, इनके लिए या आईएलडी की प्रॉब्लम के लिए या हो सकता है प्लूरल इफ्यूजन के लिए, ऐसे काफी सारे पेशेंट जिन्होंने modern homeopathy super speciality concept treatment का माध्यम से बिना साइड इफेक्ट का, बिना परहेज का, नेचुरल, सेफ और कॉस्ट इफेक्टिव और एग्रेसिव थेरेपी, चूंकि होम्योपैथी का जो सिस्टम है वो क्लासिकल होम्योपैथी के नाम से ज्यादा जाना जाता है और हमने जो सुपर स्पेशलाइजेशन करके modern homeopathy जो कंसेप्ट बनाया उसके आधार पर हम लोग एग्रेसिव थेरेपी देते हैं ताकि हम इस तरीके की क्रिटिकल स्टेज में भी कहीं ना कहीं किसी की पेशेंट की जान बचाने के लिए मदद कर सकें और निश्चित रूप से उनका बॉडी रिस्पॉन्स वापस मेंटेन करके उस पेशेंट को फिजिकली, मेंटली, सोशली वापस सही करके कहीं ना कहीं उनके रिपोर्ट्स में भी इस बात की पुष्टि होती है और कहीं ना कहीं वो स्वस्थ होकर अपने बारे में बता भी पाते हैं। दोस्तों, कोविड के फिनोमिना में अगर हम बात करें तो हमने काफी सारे अन्य ऐसे पेशेंट्स के डॉक्यूमेंट्री हम देख सकते हैं हमारे यूट्यूब के चैनल पर जाकर, हमारे वेबसाइट पर जाकर, जिन्होंने पोस्ट कोविड इन्फेक्शन के लिए modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर घर में रहकर या फिर हॉस्पिटल में रहकर एक तरीके से जिस भी स्थिति में उन्होंने हमसे परामर्श लिया या हमारा उपचार लिया, उन्होंने अपना बॉडी रिस्पॉन्स, इम्यूनिटी रिस्पॉन्स बढ़ाकर काफी फायदा लिया और उन्होंने काफी अच्छी रिकवरी कम से कम समय में करके अपने बारे में बताया। पोस्ट कोविड इन्फेक्शन में अगर हम म्यूकरमाइकोसिस एक बड़ा कॉम्प्लिकेशन जो हम समझते हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो modern homeopathy से काफी सारे पेशेंट ने अपनी आई बॉल की सर्जरी को पूरी तरीके से बचाया। हम बात कर सकते हैं मिसेस उर्मिला, जिन्होंने modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से पोस्ट कोविड म्यूकरमाइकोसिस को पूरी तरीके से रिजॉल्व किया। उनकी रिपोर्ट्स और उनके रिस्पॉन्स के आधार पर आप उनके बारे में हमारे यूट्यूब के चैनल या वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। हम बात कर सकते हैं मिसेस कुसुम गादिया जी की, जिन्होंने पोस्ट कोविड म्यूकरमाइकोसिस के लिए, ब्लैक फंगस के लिए modern homeopathy super special concept treatment का फायदा लेकर अपनी आई सर्जरी को पूरी तरीके से बचा लिया। हम बात कर सकते हैं मिस्टर देवेंद्र मुकादी, जिन्होंने पोस्ट म्यूकरमाइकोसिस पैरालिसिस के लिए modern homeopathy super special concept treatment का फायदा लेकर अपनी पैरालिसिस की स्थिति को भी पूरी तरीके से रिकवर कर लिया। तो दोस्तों, हम इस वीडियो के माध्यम से मैसेज देना चाहते हैं कि आप किसी भी प्रकार के लंग इन्फेक्शन या क्रिटिकल या सर्जिकल कंडीशन के लिए या एक तरीके से आखिरी स्टेज की प्रॉब्लम के लिए भी modern homeopathy का फायदा लेकर निश्चित रूप से ऐसी बीमारियों के लिए आप सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट का फायदा लेकर अपने जीवन को बचा सकते हैं, निश्चित रूप से लोगों को फायदा दिलवा सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि अगर हमारे तीन हजार से ज्यादा पेशेंट जो कि तीन सौ प्रकार की बीमारियों में जो ठीक होकर आज हमारे माध्यम से स्वस्थ और खुशहाल जीवन जी रहे हैं, अगर उनमें से किसी भी एक पेशेंट के डेटा से अगर आपको लगता है किसी की जान बचा सकें, किसी की सर्जरी बचा सकें, चाहे जीवन भर दवाई चलने की जो प्रतिकूलता है उससे उनको बचा सकें, या किसी क्रिटिकल या हॉस्पिटलाइज कंडीशन में उनके आखिरी स्टेज में ही सही लेकिन अंतिम अवस्था के विकल्प में भी अगर modern homeopathy का उपयोग लेकर अगर उनकी जान बचाया जा सके, तो निश्चित रूप से इस प्रकार के जो हमारे मैसेज हैं इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताने के लिए इस वीडियो को आगे बढ़ाएं। और निश्चित रूप से अगर आपको लगता है कि इनमें से किसी भी पेशेंट या किसी भी प्रकार की तकलीफ के लिए आप हमसे कंसल्टेशन चाहते हैं तो इंदौर स्थित Arogya super speciality modern homeopathy clinic आप आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन लेवे। अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो आपकी जितनी रिपोर्ट्स हैं, डिटेल्स हैं, हमें व्हाट्सएप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित करते हुए हम लोग आपके रिपोर्ट्स और डिटेल्स को वेरीफाई करके आपके लिए जो सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy की जो किट है हम कुरियर के माध्यम से भी आपको भेजकर घर बैठे दुर्गम से दुर्गम, जटिल से जटिल, कठिन से कठिन बीमारियों पर विजय प्राप्त करने के लिए एक कदम modern homeopathy से देखकर कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा करने की जो सोच रहे हैं वैसा हम साबित भी कर पाएंगे। तो दोस्तों, अंत में यही कहना चाहूंगा कि जिस तरीके से मिसेस संगीता बत्रा जी एवं अन्य कई प्रकार के पेशेंट ने लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए निश्चित रूप से modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लेकर अपनी रिकवरी करके दुनिया के सामने एक एग्जाम्पल के रूप में जिस तरीके से प्रमाणित हो पाए हैं, हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरीके की खुशियां और मुस्कान हम फिजिकली, मेंटली और सोशली वेलबींग देकर आपके चेहरे और आपके जीवन में भी ला सकें। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें। मैं doctor Arpit Chopra Jain, Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain.
जिन्होंने बताया कि केवल संगीता बत्रा ही नहीं बल्कि ऐसे अन्य कई पेशेंट्स हैं जो कि पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन जैसी गंभीर बीमारी से परेशान थे, लेकिन जब उन सभी ने modern homeopathy दवाइयों को अपनाया तो आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ है और एक खुशहाल जीवन बिता रहे हैं। दोस्तों, केवल पोस्ट कोविड लंग इन्फेक्शन ही नहीं बल्कि कैंसर, किडनी और ऑटो इम्यून से रिलेटेड ऐसी अन्य कई गंभीर बीमारियों को जड़ से खत्म किया जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस प्रकार की गंभीर या सामान्य बीमारी से परेशान हैं तो आप भी सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति पर अपना विश्वास दिखाएं। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के लिए मददगार साबित हो सकता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Arogya modern homeopathy. Take care.